सर्वेभ्यो नमो नमः। आज हम B.A.Part तृतीय वर्ष के द्वितीय प्रश्न पत्र के प्रथम इकाई के अंतर्गत kiratarjuniyam mahakavy के प्रथम सर्ग के पद्य संख्या चौदह व पंद्रह का अध्ययन करेंगे। पद्य संख्या चौदह इस प्रकार है। विधाय रक्षान परितः परेतरान अशंकिताकारम उपेति शंकितः क्रिया अपवर्गेशवो अनुजीविषात्कृताः कृतज्ञतामस्य वदन्ति संपदः। सर्वप्रथम इसका अन्वय करेंगे। अन्वय में संकितः सबसे पहले, फिर परितः द्वितीय, परेतरान तृतीय, रक्षान विधाय असंकिताकारम उपेति क्रिया अपवर्गेषु अनुजीविषात्कृता संपद अस्य कृतज्ञतां वदन्ति। इस प्रकार इसका अन्वय करने पर सर्वप्रथम हम संकितः, उसके बाद परितः, तो देखते हैं इसका हिंदी अनुवाद करते हुए। संकितः शंका में डूबा हुआ या शंका विभज्य, लंबिता विनियोग सत्क्रिया उपाया संघर्षम उपेत्ते इव परिबृंहितायति अर्थ संपद अनारतम फलंती।
इस प्रकार इसका अन्वय हो जाने पर सर्वप्रथम हम इसका अर्थ करेंगे। इसका अर्थ इस प्रकार है, तेन उस दुर्योधन के द्वारा, तेन उस दुर्योधन के द्वारा पदेशु कार्यों में, तो उस दुर्योधन के द्वारा कार्यों में सम्यक विभज्य, अच्छी प्रकार से, सम्यक का मतलब अच्छी प्रकार से, विभज्य विभाजन करके, तो उस दुर्योधन के द्वारा हर कार्यों में अच्छी प्रकार से विभाजन करके लंबिता प्राप्त हुए विनियोग सत्क्रिया, प्राप्त हुए विनियोग के उपाय, सत्कारों समुचित प्रयोग रूपी सत्कारों के उपाय, विनियोग के उपाय, संघर्षम उपेत्य, संघर्ष को प्राप्त करके, आपस में संघर्ष को प्राप्त करके करते हुए के समान, प्रही तायति, मानो आपस में स्पर्धा करते हुए, धर्म अर्थ काम मोक्ष मानो आपस में स्पर्धा करते हुए, अर्थ संपदा अर्थ रूपी संपदाएँ अनारतम फलंती, निरंतर फल रही है, निरंतर फल रही है। तो सबसे यहाँ शब्दार्थ पदेशों का मतलब कार्यों में, विनियोग सत्क्रिया समुचित प्रयोग रूपी सत्कारों को, परि परिग्रहित बड़ा हुआ या उन्नत हुआ। तो देखें उस दुर्योधन के द्वारा, तेन का मतलब उस दुर्योधन के द्वारा पदेशु कार्यों में सम्यक विभज्य, सम्यक प्रकार से या अच्छी प्रकार से विभाजन को प्राप्त हुए, लंबिता यानी प्राप्त हुए, विनियोग सत्क्रिया, साम दाम दंड भेद आदि चत्वार उपाय परस्पर प्रतिस्पर्धा रखते हुए मानो उन्नति का भाव लेकर, संघर्षम उपेत्य उन्नति का भाव लेकर निरंतर धन संपत्तियों को फैला रहे हैं। अर्थात उसके राज्य में निरंतर साम दाम आदि चारों उपाय संपत्ति का विस्तार कर रहे हैं। इस प्रकार दुर्योधन ने अपनी प्रजा का पालन बड़े ही समुचित रूप से किया है और उसकी प्रजा को भी किसी भी प्रकार का कष्ट का अनुभव नहीं हो रहा है। विशेष में यही वंशस्थ छंद और यहाँ पर दुर्योधन की शासन व्यवस्था के बारे में बताया गया है। आज के लिए इतना ही। इति क्षमा।
शंका में डूबा हुआ या शंका करता हुआ सह वह दुर्योधन परितः अपने चारों ओर, परितः यानी चारों ओर, परेतरान, इतरा का मतलब तो होता है शत्रु और पर का मतलब जो शत्रु नहीं हो, तो परेतरान बंधु बांधवों को, तो शंका में डूबा हुआ वह दुर्योधन अपने चारों ओर बंधु बांधवों को रक्षान रक्षक नियुक्त करके, विधाय नियुक्त करके, रक्षक नियुक्त करके असंकिताकारम, असंकित होने का अर्थात निर्भय होने का आकारम उपेति चेष्टा करता है। तो एक बार पुनः देखते हैं। शंका से युक्त या शंका में डूबा हुआ सह वह दुर्योधन परितः अपने चारों ओर परेतरान बंधु बांधवों को रक्षान रक्षक बना करके, रक्षा कार्यों में नियुक्त करके शंकितम अशंकिताकारम, असंकित होने का, निर्भय होने का आकारम चेष्टा उपेति करता है। आगे क्रिया अपवर्गेशु कार्य की समाप्त होने पर, क्रिया अपवर्गेशु कार्य के समाप्त होने पर अनुजीवी सात्कृता सेवकों पर की गई, अनुजीवी सेवक सात्कृता पर की गई या अनुजीवी सेवकों को दिया हुआ संपदा, संपदाएं, सेवकों को दी गई संपदाएं या धन, तस्य इस दुर्योधन के कृतज्ञताम, कृतज्ञता को, उपकार को वदंती प्रकट करती है। तो यहाँ देखो परेतरान का मतलब अपने लोगों को, इतरान से तात्पर्य जो इतर का मतलब दूसरे और पर का मतलब जो दूसरे नहीं हो, अर्थात अपने लोग। असंकित आकारम का मतलब शंका रहित या भय रहित। अनुजीवी सात कृता का मतलब सेवकों को प्रदान की गई। तो इसका दोबारा फिर हिंदी अर्थ देखेंगे। शंका रहित वह दुर्योधन अपने चारों ओर परिचित जनों को कार्यों में लगाकर स्वयं शंका रहित या भय रहित बना रहता है। कार्य की समाप्ति पर सेवकों को प्रदान की गई प्रभूत धनराशि ही दुर्योधन की कृतज्ञता को प्रकट करती है। इस प्रकार वह दुर्योधन साम दाम नीति के अतिरिक्त भेद नीति में भी बड़ा ही चतुर है। वह दुर्योधन कार्यों में लगे हुए सेवकों को सदा ही संतुष्ट रखता है।
यहाँ पर भी विशेष में वही वंशस्थ छंद है जिसका लक्षण हमने पूर्व में बता दिया था। जतो तो वंशस्थम उदीरितम जरो। विशेष में इसके अतिरिक्त यहाँ पर दुर्योधन की चारों प्रकार के जो राज्य करने के उपाय हैं उसके बारे में बताया गया है कि दुर्योधन साम, दाम, दंड और भेद इन चारों नीतियों में ही पारंगत है और वह प्रजा का इन चारों नीतियों से ही पालन कर रहा है। अग्रिम जो पद्य हैं वो इस प्रकार हैं। पंद्रहवा पद्य, अनारतम तेन पदेषु लंबिता विभज्य सम्यक विनियोग सत्क्रिया। फलंति उपायाः परिबृंहितायति रूपेत्ते संघर्षम इवार्थ संपद। एक बार पुनः फिर देखते हैं। अनारतम तेन पदेषु लंबिता विभज्य सम्यक विनियोग सत्क्रिया फलंति उपायाः परिबृहति परिबृहितायति रूपेत्ते संघर्षम इव अर्थ संपदा। तो सर्वप्रथम इसका अन्वय करेंगे। तो अन्वय में सबसे पहले तेन।